जय Mata Lakshmi की दोस्तों। दोस्तों, कई भोजन ऐसे होते हैं जो हमें भूल कर भी रात के समय नहीं खाने चाहिए। लेकिन दोस्तों, हम ऐसा ही करते हैं। प्रतिदिन हम ऐसा करते हैं और ये बहुत बड़ी गलती है दोस्तों। ऐसा करने से Mata Lakshmi रूठ जाती है और फिर घर में कभी भी धन की बरकत नहीं होती। आज की वीडियो में आपको बताएँगे कि रात को भूल कर भी गलती से भी इस प्रकार का खाना ना खाएँ, नहीं तो घर से सारी सुख समृद्धि चली जाएगी। जी हाँ दोस्तों, ये बात सत्य है और ज्योतिषीय शास्त्रों में इस बात को बहुत महत्व दिया गया है। दोस्तों, हम जीवन में छोटी छोटी baton ka ध्यान नहीं रखते, इसीलिए बड़े बड़े नुकसान उठाते हैं। दोस्तों, आज का ये उपाय Mata Lakshmi से जुड़ा हुआ है। अगर आपको Mata Lakshmi की कृपा प्राप्त करनी है दोस्तों, तो आज से ही रात के समय ये खाना बिल्कुल ना खाएँ। पल्ले गांठ बांध लो, नहीं तो जीवन में कभी तरक्की नहीं कर पाओगे। दोस्तों, इस प्रकार के भोजन का Mata Lakshmi से सीधा संबंध है और ज्यादा समय ना लेते हुए दोस्तों, चलिए आपको बताते हैं। इससे पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको इस चैनल की वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों बताते हैं आपको कि रात को किस प्रकार का भोजन हमें नहीं करना चाहिए। देखिए दोस्तों, इस प्रकार है, कभी भी सूर्यास्त के बाद चावल नहीं खाना चाहिए। इससे लक्ष्मी जी का अपमान होता है और घर की लक्ष्मी रूठ जाती है। हाँ जी दोस्तों, कभी भी रात के समय हमें चावल नहीं खाने चाहिए। अगर घर में चावल बनते भी है तो सूर्यास्त से पहले चावल का भोग कर लेना चाहिए। अगर रात के चावल बचे हैं तो अगले दिन सुबह भी आप उनको खा सकते हैं, लेकिन रात को खाना वर्जित बताया गया है दोस्तों। तो दोस्तों, ये है चावल की महिमा जो आपको दुखों से दूर करने में सहायक है। दोस्तों, हम अपने जीवन में इन छोटी-छोटी baton ka ध्यान रखकर Mata Lakshmi को प्रसन्न रख सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, दीजिए इजाजत। जय लक्ष्मी मैया की।